नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल commercehix में। आज फिर एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए मैं लेके आई हूँ। HTET की सीरीज़ मैंने स्टार्ट कर रखी है। HTET के अलावा ये बाकी कंपटीशन टेस्ट में भी आपका काम आने वाला है। मार्केटिंग नेट में भी काफ़ी ज़्यादा इसकी वेटेज है marketing management की, तो उनके लिए भी काम होगा ये वाला, और साथ के साथ HTET की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये है ही है। तो शुरू करते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो मार्केटिंग से रिलेटेड। मार्केटिंग के अंदर प्राइसिंग का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम लोग कोई भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट लेके आ गए हैं और अगर उसका प्राइस रीजनेबल है, प्राइस ऐसा है कि हम लोग उसको जो नॉर्मली जो हमारा जो कॉमन बायर है अगर उसको अच्छे से परचेज कर रहा है, देखते ही कि हाँ ये रे, अगर इस रेट में ये सामान मिले ना तो मैं परचेज कर लूँगा, तो वो क्या रेट है कि जिस रेट में कस्टमर एवरी टाइम रेडी है उसको परचेज करने के लिए। बात को देखिए कि सामान तो अच्छा है, सामान अच्छा है, नो डाउट क्वालिटी भी है, सब कुछ है, लेकिन अगर इस रेट में मिले ना तो मैं ले लूँगा, वो क्या रेट है? तो उसके कुछ मेथड हैं, वो हम लोग देख लेते हैं। आपके क्वेश्चन पिछली बार भी आए हुए हैं और हो सकता है इस बार भी आ जाए। तो हम लोग सबसे पहले जब आपको मैं प्राइसिंग वाला जो कंसेप्ट करा रही हूँ उससे पहले एक दो अलग से जो कुछ वर्ड हैं वो बता देती हूँ, क्या-क्या कंसेप्ट हैं, फिर जो नॉर्मली जो मेथड यूज किए जाते हैं वो हम लोग देखेंगे। देखिए, एक हमारा मेथड है जी loss leader tactics, W W Haynes ने दिया था ये। डब्ल्यू डब्ल्यू हेनस ने लॉस लेडर, लॉस लेडर बोला जाता है इसको। तो अगर क्वेश्चन आपका आ जाता है कि लॉस लेडर क्या होता है, किस तरह की ये पॉलिसी है और ये किस लिए बनाई जाती है और कौन सी कंडीशन में बनाई जाती है, तो वो मैं बताती हूँ आपको। देखिए ध्यान से, बहुत बार, बहुत बार क्या होता है कि कस-, जो, अ, मतलब प्रोड्यूसर होता है कॉस्ट से भी कम में अपना सामान बेचने के लिए रेडी हो जाता है। रेडी हो जाता है क्यों? क्योंकि वो कस्टमर को अपना बनाना चाहता है। कस्टमर को मार्केट में अगर वो खुद उतर रहा है तो वो चाहता है कि कस्टमर मेरा रहे, मैं लॉस में भी एक बार सामान बेच दूंगा, अगली बार जब कस्टमर मेरे पास आएगा ना तो मैं उसको पकड़ लूंगा। तो ये होता है लॉस लेडर। जैसे कि मार्केट में कोई भी नया प्रोडक्ट आया, नया प्रोडक्ट आज की तो मैं बात नहीं कहूंगी, बहुत टाइम पहले की बात है जब मैगी आई थी। मैगी, मैगी जब आई थी मार्केट के अंदर तो रेट उसका वो ये 2 मिनट में और 2 रुपए में तब आई थी, बहुत पहले की बात है, लेकिन एग्जाम्पल आज के लिए भी रेलिवेंट है।
तो जब मैगी आई तो फ्री सैंपल बांटे गए। फ्री सैंपल, फ्री सैंपल के अंदर कॉस्ट बहुत ज़्यादा उनकी पड़ गई। क्या था कि भाई उनको मार्केट में अपनी एक पकड़ बनानी थी। घर घर में उन्होंने मैगी बांट दी, स्कूल्स में जितने भी कॉलेजेस वगैरह थे सब में वो मैगी बांटी कि ये ना फ्री है, हमारा एक नूडल्स का एक नया वो है कंसेप्ट है, आप इसको ट्राई कीजिए। लोगों को बहुत पसंद आई। आज भी अगर बात करें तो मैगी ने इतनी पकड़ बना रखी है कि उसके रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटर आए वो मैगी को अभी तक भी फाइट नहीं दे पाए हैं। बहुत आए हैं नूडल, लेकिन मैगी की बात अलग ही है। सेम इसी तरह से सेम इसी तरह से लॉस लीडर क्या करता है कि अगर उसका प्रोडक्ट अच्छा है, नो डाउट प्रोडक्ट अच्छा है, उसको पता है एक बार अगर कस्टमर ले लेगा ना तो दोबारा है वो मेरा ही बन जाएगा, लेकिन वो एक बार ले कैसे, मार्केट में पकड़ बने कैसे, कस्टमर को उसकी आदत पड़े कैसे, तो उसके लिए वो क्या करता है, लॉस लैडर टैक्टिक्स को अपनाता है। किसने दी थी? डब्ल्यू डब्ल्यू हेनस। क्वेश्चन आ जाए कि वो किस लिए अपनाई जाती है, कि कस्टमर को अपना मार्केट में कवर करने के लिए, लॉस को करने के लिए, किस चीज़ के लिए, कंपटीशन के लिए, कस्टमर को अपना बनाने के लिए, कि कस्टमर उसका इन फ्यूचर में उसका बन जाए, मार्केट में पकड़ बनाने के लिए। एक और वर्ड है जी peak load pricing. Peak load pricing क्या होती है? पीक लोड प्राइसिंग है जी कि आपका अगर पर्टिकुलर किसी टाइम के अंदर जब आप उस चीज को ज़्यादा यूज करते हो तब तो रेट ज़्यादा रख लिए जाएं, और जब आप उस चीज़ को कम यूज़ करते हो तो रेट कम कर दिए जाएं। दो पॉइंट होंगे इसके, एक है जी ऑफ पीक और एक है जी पीक लोड। ऑफ पीक का मतलब क्या हो गया, जब कम यूज़ होती है वो चीज़, यूज़ बहुत ही कम हो रही है, लो हो रही है, लेस हो रही है। और पीक लोड जब बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। आपको ध्यान होगा अभी, अभी रिसेंटली तो सबके पास फ़ोन है, एसटीडी के ज़माने में चले जाते हैं थोड़ा सा। एसटीडी जब यूज़ होया करती थी, जगह जगह छोटी सी एक पीसीओ एसटीडी के नाम से छोटी छोटी शॉप्स होया करती थी। तो उसमें क्या था, एसटीडी अगर हम कोई भी कॉल करने जाते हैं ना तो दो रेट होते थे, दो क्या चार रेट होते थे। अगर आप मॉर्निंग में करोगे तो रेट ज़्यादा होंगे, मॉर्निंग में लोग कम बातचीत करते हैं। जैसे जैसे आप सात बजे के बाद बात करेंगे तो फिर आ, मतलब आपके रेट कम हो जाएंगे। उल्टा था ये कि कम हो जाएंगे कि आप बात जो है ज़्यादा कर रहे हैं, मतलब कम कर, कर रहे हैं। फिर उसके बाद और ज़्यादा जब मतलब रात के बारह बजे से लेकर आप चार बजे तक कर रहे हैं तो रेट काफ़ी कम है। उस टाइम में क्या है कि लोड कम पड़ जाता है। सेम इसी तरह से आप बिजली की देखिए, आप बिजली इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी में भी यही होता है। जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं, इंडस्ट्रियल एरियाज़ के अंदर क्या होता है कि डे में, दिन के अंदर बिजली बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और रात में बिजली यूज़ नहीं होती, क्योंकि प्रोडक्शन क्या है, ज़्यादातर जितनी फैक्ट्रीज होती हैं उनके अंदर दिन में प्रोडक्शन होती है।
रात में नहीं होती। गर्मियों के अंदर हम लोग एसी ज़्यादा चलाते हैं, लोड ज़्यादा पड़ता है। सर्दियों के अंदर हम एसी वेसी नहीं चलाते। तो जो चीज़ हम लोग जब ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं उस समय, उस समय क्या प्राइसिंग होगी और जब हम कम यूज़ कर रहे हैं तब क्या प्राइसिंग होगी, वो डिपेंड करता है। जैसे एसटीडी वाले में तो जब, अ, सात बजे के बाद कम, अ, मतलब कि प्राइस हो जाता था और लोग उसी टाइम में ज़्यादा कॉल किया करते थे। दिन में क्या है, रेट ज़्यादा होते थे, बारह बजे के बाद और भी कम होते थे। तो इस तरह से इसको क्या बोला जाता है, पीक लोड प्राइसिंग। आपका क्वेश्चन आ जाए, आपका क्वेश्चन आ जाए कि कम टाइम में, कम मतलब कि पीक लोड, ऐसा कोई, ऐसा कोई pricing method भी है क्या कि एक ही चीज को टाइम के अकॉर्डिंग कम ज्यादा प्राइसिंग में बेचा जाए, तो वो है जी पीक लोड। एक और पॉइंट भी है, जैसे सीजनल अगर हम बात करें, सीजनल विंटर वेकेशन आने वाला है, फेस्टिवल वेकेशन आने वाला है, तो इन दिनों में गर्म चीज़ों की जो, अ, मतलब कि प्राइसिंग है वो ज़्यादा हो जाती है। और सर्दियों के, गर्मियों के अंदर अगर ये ब्लैंकेट वगैरह कंबल कुंबल हम लेने जाएं तो थोड़ा सा प्राइस कम होगा। एसी वगैरह अगर हम गर्मियों में लेंगे तो थोड़ा सा रेट हमें हाई मिलेगा, और हम अगर सर्दियों में लेने जाएंगे तो हज़ार दो हज़ार रुपये कम मिल जाएगा। तो ये सब क्या है जी, पीक लोड प्राइसिंग। पीक के अकॉर्डिंग, पीक के अकॉर्डिंग यानी कि सीजन के according, according to use price को कम ज़्यादा हो जाना। ये दो पॉइंट है कुछ अलग से। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि जो प्राइसिंग कॉस्ट, जो प्राइस होता कैसे कैसे है, कैसे कैसे निकाला जाता है, कौन कौन सी पोजीशन में कौन कौन सी प्राइसिंग यूज होती है। ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बार बार यही कहती हूँ कि अगर आपको कोई भी कंसेप्ट क्लियर करना है, आपको लगता है कि हाँ जी मुझे तो HTET क्लियर करना है, तो आपको पूरी वीडियो देख के पूरे कंसेप्ट क्लियर करने पड़ेंगे। हाँ ये सोचें हाँ जी नई वीडियो आ गई, हमने आगे से देख ली, पीछे से देख ली, चलो ठीक ही मिलेगा, ये करवा रखा है मैडम ने, ठीक है, मुझे क्या फर्क पड़ेगा, मैंने तो वीडियो बना दी। अगर आपने पूरी वीडियो नहीं देखी, बार बार वही है कि अगर उस कंसेप्ट बेस में से क्वेश्चन आ गया तो आपने जो शुरू और एंड में करके ऐसे स्किप किया था ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आपको फर्क पड़ेगा, मुझे तो क्या फर्क पड़ेगा, फर्क आपको पड़ेगा कि वो जो क्वेश्चन आप उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे ध्यान से। तो पूरे कंसेप्ट को देखिए, समझिए, क्या पता कौन सा क्वेश्चन घूम के कैसे आ जाए। ठीक है, चलिए करते हैं हम लोग। सबसे पहले है जी फुल कॉस्ट या कॉस्ट प्लस मार्केटिंग प्राइसिंग जो है, इसको क्या बोला जाता है, कॉस्ट प्लस को। कॉस्ट प्लस होता कैसे है मैं आपको वो बताऊंगी, और ये कहाँ कहाँ यूज होता है और इसको बोला क्या क्या जाता है। देखिए फुल कॉस्ट या कॉस्ट प्लस मार्केटिंग किसको बोला जाता है, इसका दूसरा नाम है जी मार्कअप प्राइसिंग, मार्कअप प्राइसिंग, और एक और इसका नाम है एवरेज कॉस्ट प्राइसिंग। कीमत हमारी डिसाइड हो रही है, हम लोग सामान हमने प्रोड्यूस कर दिया, अब उसकी कीमत क्या रखी जाए, वो कंसेप्ट हमारा चल रहा है। तो देखिए आप ध्यान से, हम जब कोई भी चीज प्रोड्यूस करते हैं, कुछ भी प्रोड्यूस करते हैं, तो हम क्या करते हैं जी, मनी चाहिए हमें, मनी कितनी लगी, यानी कि कैपिटल, लैंड, लेबर और साथ में मटेरियल, इन सब की जितनी भी कॉस्ट है, जितनी भी कॉस्ट है, प्लस में अगर हम उसके अंदर अपना प्रॉफिट का रेशो जोड़ देते हैं तो इसको क्या बोला जाता है जी, cost plus marketing. Cost plus marketing यानी कि ये सब हमारी कॉस्ट आ गई, प्लस में हमने अपना प्रॉफिट जोड़ लिया, तो वो है जी कॉस्ट प्लस मार्केटिंग, जिसको मार्कअप प्राइसिंग बोला जाता है, एवरेज कॉस्ट प्राइसिंग बोला जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ ये क्या क्या ऐड कर दिया जाए, ये सब ऐड करने के बाद प्रॉफिट को जोड़ दिया जाए तो ये बन जाएगा आपका। नॉर्मली अब नॉर्मल मार्केट के अंदर नॉर्मली आप कोई भी प्रोडक्ट बनाते हैं ना तो उसकी प्राइसिंग यही होती है। नॉर्मली अगर कोई मीन नॉर्मल सा आपका कंपटीशन चल रहा है और मार्केट के अंदर आपने सामान बेचना है तो आपने कॉस्ट लगाई प्लस में प्राइस लगा के उसको टैग कर दिया, हाँ जी इतनी कीमत मुझे मिलनी चाहिए। ये नॉर्मल मार्केट में है, कुछ स्पेसिफिकेशन इसका नहीं है, सिर्फ यही है एवरेज कॉस्ट प्राइसिंग बोला जाता है, मार्कअप प्राइसिंग बोला जाता है। साथ ही साथ इसको कैसे निकाला जाता है वो मैंने बता दिया। हमारी चार चीजें होती हैं जी, land, labour, capital, market, material, और उसको हमने जब ये जोड़ा साथ में प्रॉफिट तो हमारा निकल गया cost plus profit, cost plus market जिसको बोला जाता है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग ध्यान से। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं किया, किया हुआ है तो शेयर करिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, ताकि सपोर्ट, अब मैं वही कह रहा हूँ ना कि अब ये सपोर्ट मुझे नहीं मिल रहा, हमारी पूरी टीम को मिल रहा है। अब हम पूरी टीम बन चुके हैं, मैं से हम बन चुके हैं, हमारा पूरा का पूरा एक ग्रुप है commercehix का, हम सब एक commercehix के पार्ट हैं। तो क्यों ना ये जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को और ज़्यादा ग्रो अप करें, बढ़ाएं इसको कि हाँ जी हम लोग तैयारी कर रहे हैं, हम तो ऐसे तैयारी करते हैं, आप कैसे तैयारी कर रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे। फिर है जी marginal cost pricing, marginal cost pricing या फिर वेरिएबल कॉस्ट प्राइसिंग। अब एक क्वेश्चन आपका इसमें से बन सकता है कि कौन सी ऐसी प्राइसिंग की जो वे-, आ, क्या बोलते हैं विधि है, कौन सा ऐसा मेथड है जिसके अंदर, जिसके अंदर फिक्स कॉस्ट को अवॉइड किया जाता है, अवॉइड कर दिया इसको फिक्स कॉस्ट को, वो कौन सी pricing method है? तो वो है जी आपकी pricing cost, marginal cost pricing, marginal cost pricing या उसको दूसरा नाम उसका क्या है जी, वेरिएबल कॉस्ट प्राइसिंग। कैसे निकलती है देखिए ध्यान से।
इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, वेरिएबल कॉस्ट को ही गिनते हैं। वेरिएबल कॉस्ट, आपने एक सामान बनाया सौ रुपए का, जब आप दूसरा सामान बना रहे हैं, मान लो दो सौ रुपए का बना रहे हो, तो इन दोनों का जो डिफरेंस है ना, ये कॉस्ट है आपकी सौ। मान लो फिर आपने तीन सौ का बनाया तो फिर सौ रुपये कॉस्ट हो गई। फिर आपने साढ़े चार सौ का बनाया तो अगली जो कॉस्ट है वो हमारी एक सौ पचास रुपये हो जाएगी। ये ध्यान रखिएगा। एक प्रोडक्शन करने के बाद जब हम दूसरी यूनिट की प्रोडक्शन करते हैं तो जो दोनों का जो डिफरेंस आता है वो क्या होती है जी, हमारी मार्जिनल कॉस्ट प्राइसिंग। एक यूनिट परचेज करी हंड्रेड की हंड्रेड प्राइस, दूसरी करी टू हंड्रेड की हंड्रेड प्राइस, तीसरी करी थ्री हंड्रेड की फिर से हंड्रेड प्राइस, चौथी करी आपने साढ़े चार सौ रुपए की फोर फिफ्टी की, तो वन फिफ्टी कॉस्ट हो गई इसकी। ठीक है, ये कॉस्ट होगी जी। यानी कि फिक्स कॉस्ट को हमने देखा ही नहीं, हमने सिर्फ कौन सी कॉस्ट देखी है, वेरिएबल कॉस्ट। एक प्रोडक्शन करने के बाद दूसरी प्रोडक्शन करने में पहली वाली से जो डिफरेंस होगा, जो अंतर होगा, वो क्या होगा जी, वेरिएबल कॉस्ट होगी। क्लियर है आपको? अगर क्लियर नहीं है तो साथ साथ आप लोग बताते रहिएगा कमेंट में। एक्चुअली हमें ऑनलाइन पढ़ाने की इतनी ज़्यादा आदत हो गई है कि लाइव क्लास में जो कमेंट साथ के साथ आते हैं तो हम लोग क्या है कि उसकी प्रॉब्लम साथ के साथ क्लियर करते हैं, तो वो ऑफलाइन में थोड़ा सा ये दिक्कत रहती है हमें, तभी बार बार कई बार मुंह से निकल जाता है कि आप कमेंट कीजिए अगर आपको कुछ पसंद नहीं आया या कुछ, तो मैं तभी बार बार कहती हूँ कि आप कमेंट कर दीजिए अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो। मेन मुद्दा ये है हमारा। चलिए फिर आ गए हम लोग rate of return. Rate of return क्या है जी, रेट ऑफ रिटर्न। अब देखिए ध्यान से, रेट ऑफ रिटर्न वाला कंसेप्ट काफ़ी अच्छा है, इंटरेस्टिंग है और इसके तीन मेथड हैं, वो समझिएगा। मैंने मार्केट के अंदर पैसा लगाया, मान लो बिजनेस के अंदर दस लाख रुपए, दस लाख रुपए लगाया तो एवरेज मैंने किसी से पूछा कि आपका जो रेट ऑफ रिटर्न है वो कितना आ रहा है, उसने बोला दस लाख के ऊपर एक लाख रुपए मैं आराम से कमा लेता हूँ। ठीक है जी, आप एक लाख रुपया कमा लेते हो, दस पे यानी दस परसेंट आप कमा रहे हो। तो मैंने सोचा हाँ ठीक है, दस परसेंट तो मुझे भी कमा लेना चाहिए, हो सकता है रेट ऑफ रिटर्न हो गया ये। अब एक आया, किसी और से मैंने पूछा कि आप मार्केट के अंदर कितना पैसा कमा लेते हो, प्रॉफिट कितना, तो उसने कहा कि मैं तो दस लाख की सेल के ऊपर है ना एक लाख रुपया कमा लेता हूँ। एक ने बताया कि दस लाख रुपए लगाए और मैं एक लाख रुपया कमाता हूँ, ठीक है जी, एक लाख रुपया आ गया। दूसरे ने कहा दस लाख की सेल के ऊपर मैं एक लाख रुपया कमाता हूँ। तीसरा वाला क्या कहता है, तीसरा वाला कहता है अगर मैं दस लाख रुपए लगाता हूं बिजनेस में, मेरी कॉस्ट आती है मान लो पांच लाख आती है, तो मैं क्या करता हूं जी, पांच लाख के ऊपर पचास हजार रुपए कमा लेता हूं।
दोनों का जो, तीनों का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो रेट ऑफ रिटर्न है, वो 10-10% है, लेकिन तीनों की बात में फर्क है। एक कहता है कि मैंने पूंजी लगाई तो मैंने प्रॉफिट कमाया 1 लाख रुपया 10%। एक कहता है मैंने 10 लाख की सेल करी तो मैंने प्रॉफिट कमाया 1 लाख रुपए 10%। एक कहता है कि मैंने 10 लाख का माल बनाया और मैंने 5 लाख का माल बनाया और 5 लाख रुपए प्रॉफिट कमाया, तो ये क्या है जी, कॉस्ट के ऊपर प्रॉफिट। तो रेट ऑफ रिटर्न के तीन मेथड हैं। एक है जी कॉस्ट का, आपने 10 लाख की कॉस्ट जितनी लगाई, आपको प्रॉफिट कितना चाहिए, डिवाइडेड बाय 100 कर दिया, ये आपका रेट ऑफ रिटर्न आ गया। फिर आ गया जी आपने टोटल सेल कितनी करी और प्रॉफिट आपको कितना चाहिए, ये आ गया आपका सेल के ऊपर रेट ऑफ रिटर्न। फिर अगला पॉइंट आ गया आपने कैपिटल कितनी लगाई और प्रॉफिट आपको कितना चाहिए, मल्टीप्लाई बाय 100 करने से ये आ गया आपका रेट ऑफ रिटर्न। तो तीन मेथड है इसके रेट ऑफ रिटर्न के। कॉस्ट के ऊपर आ जाए तो ये फॉर्मूला है total profit divided by total cost multiply by 100, यानी कि कुल लाभ बटा में कुल लागत गुना में 100, कुल लाभ बटा में कुल बिक्री सेल यानी गुना में 100, कुल लाभ और बटा में कुल पूंजी गुना में 100। इंग्लिश में बता देती हूँ, total profit divided by total cost multiply by 100, total profit divided by total sale multiply by 100, total profit divided by total capital multiply by 100। ये होता है जी इसका कंसेप्ट रेट ऑफ रिटर्न। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, मिस मत करना, क्वेश्चन आएगा आपका पक्का, ध्यान से देखिएगा। अगला point, going rate. Going rate concern बोला जाता है इसको, गोइंग रेट। गोइंग रेट क्या होता है जी, चलता हुआ रेट। गोइंग रेट का मतलब क्या होता है, मार्केट के अंदर क्या ट्रेंड चल रहा है। मान लीजिए मैंने एक टीवी बनाया, टीवी बनाया, मेरी कॉस्ट आ गई मान लो 20,000 पे कॉस्ट आ गई मेरी, उसकी 20,000 पे कॉस्ट है। अब ध्यान से देखिए, मैंने मार्केट में ट्राई करा, मैंने कहा कि भाई आ, मैंने एक टीवी बनाया, ऐसे ऐसे मॉडल है, ये ये मेरे फीचर्स हैं, तो मार्केट में क्या रेट चल रहा है? बोले जी मार्केट में ना 25,000 चल रहा है इसका। मैंने 25,000 की जगह 24,999 रख दिया। कुछ गलत तो नहीं किया ना? बिल्कुल वही किया कि मार्केट में 25,000 चल रहा था, मैंने वही रेट रख दिया। इसका क्या मतलब हुआ कि मुझे अब कुछ कॉस्ट वोस्ट निकालने की जरूरत नहीं है, मैंने 20,000 का माल बनाया था और मैंने ये निकाल दिया इसको। गोइंग कंसर्न जो आज मार्केट में ट्रेंड है, लोग जिस रेट में ऑलरेडी माल को खरीद रहे हैं, मैंने भी वही प्राइस कर दिया। मैंने ज़्यादा नहीं करा, लोग खरीदेंगे नहीं। मैंने कम नहीं करा क्योंकि मेरा तो नया प्रोडक्ट है, हो सकता है कि कम में सस्ता समझ के लोग उसको खरीदे ही ना। तो इसको बोलते हैं गोइंग रेट। तो ये कब चलता है?
कब ये मार्केट के अंदर होता है? जब हमारी जो प्रतियोगिता है ना, पूर्ण प्रतियोगिता होती है, उसके अंदर हम लोग है ना चलती कीमत से, बेशक वो कॉस्ट से कम भी हो, अगर वो उन्नीस हजार भी है ना तो हमें उन्नीस हजार में भी बेचना पड़ जाएगा माल। पूर्ण प्रतियोगिता होती है ना तो जो रेट चल रहा होता है उसे हम कम ज़्यादा नहीं कर सकते, क्योंकि क्या होता है कि सामान एक जैसा, रेट एक जैसे, बायर भी बहुत सारे, सेलर भी बहुत सारे। तो ये कब चलता है जी? जब पूर्ण प्रतियोगिता होती है तो गोइंग रेट चलता है, ठीक है। उसके बाद आगे हम अगले पे रिफ्यूजल प्राइस। रिफ्यूजल प्राइस का मतलब क्या हो गया? रिफ्यूजल प्राइस का मतलब हुआ जी कि जब, जब हम लोग अपनी कीमत को मना कर दें। मान लो मैंने सामान बनाया कोई पांच लाख की एक मशीन बना दी, मशीनरी बना दी, एक ही बायर है, एक ही बायर खरीदार, एक क्रेता जिसको हम लोग बोलते हैं, एक ही क्रेता है, और वो कहता है कि मैं तो साढ़े चार लाख रुपए दूंगा, कर लो क्या कर लेंगे। अब पांच लाख की मशीन मैंने बनाई स्पेशल ऑर्डर पे, साढ़े चार लाख के ऊपर अड़ गया, मैं उसी टाइम ही कह दूंगी कि मैं तो नहीं बेचने वाली, जब मेरे को मेरी तो कॉस्ट ही नहीं मिल रही, तो रिफ्यूजल प्राइस बोला जाएगा अगर मैं उसको रिफ्यूज कर देती हूँ, रिफ्यूज कर देती हूँ, एक ही तो बायर है ना, मैं नहीं बेचती उसको। रिफ्यूजल प्राइस कब होगा? जब, जब एक ही क्रेता हो। क्वेश्चन आ जाए कि रिफ्यूजल प्राइस, इनकार कर दिया, इनकार करना कीमत को, कीमत को रिजेक्ट करना कब होता है? कब होता है? जब बायर एक होता है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? चलिए फटाफट से अगला, आप लोग नोट करते जाइए, नोट्स बनाइए अपने हैंडमेड नोट्स, ताकि पेपर में आपको फटाफट देखने से रिकॉल हो जाए कि मैडम ने कैसे टॉपिक कराया था, कौन सा एग्जाम्पल दिया था, तो आपको उससे क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल इसलिए बताए जाते हैं ताकि कंसेप्ट आपको उस एग्जाम्पल से तुरंत याद हो जाए। चलिए, transfer pricing, transfer, transfer pricing, देखिए ना, आपने देखा होगा कई बार कोई सामान ऐसा होता है, आप अगर यहाँ पर खरीद रहे हैं तो वो सामान मान लो बिस्किट से कुछ लगा लेते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ खाने पीने की, कोई ऐसा सामान जो लूज में लगा लें, एमआरपी जिसके ऊपर ना हो वैसे कोई प्रोडक्ट है मान लो, तो वो जो सामान है ना वो ट्रांसफर प्राइस के हिसाब से अलग-अलग उसका प्राइस बदलता जाता है। यानी कि यहाँ पर उसकी कीमत कुछ और है, कहीं कहीं और हो जाएगी। जैसे होटल की लगा लो आप लोग, होटल है, एक होटल है पूरा हमारे शहर के अंदर बढ़िया सा बना हुआ है, उसकी जो सर्विस वगैरह सब कुछ बढ़िया है, एक दिन के साठ हजार रुपये लेते हैं। सेम, सेम होटल किसी मल्टी नेशनल, जैसे कि मान लो दिल्ली में है, पोश एरिया में है, सेम वही का वही होटल, वैसा का वैसा देखने में सब कुछ वही, सर्विस भी वही, खाना वाना भी वही, एक लाख का है। अब आप कहोगे कि अगर हम अपने शहर में ले रहे हैं तो साठ हजार का है, यहाँ एक लाख का हो गया, सेम की सेम चीज है, खाना पीना भी है। अगर यही मान लो फूड लगा लो, आप अगर स्ट्रीट फूड स्ट्रीट के अंदर खाते हैं, गली में जैसे स्ट्रीट फूड बोला जाता है जिसको, स्ट्रीट फूड आपको सस्ता मिल जाएगा, पचास रुपए का मान लो लगा लो, कोई भी खाने पीने की आइटम है, दही बल्ले की लगा लेते हैं हम, दही बल्ला, सेम वही की वही आप अंदर चले गए शोरूम के अंदर, किसी रेस्टोरेंट में अच्छे में सौ रुपए की मिल रही है, तो कीमत क्या है, प्राइस ट्रांसफर हो जाता है, प्राइस ट्रांसफर हो जाता है, डिलीवरी करने का जो मेथड है, प्लेस है, आपका एरिया है, उस जगह पे जाने के बाद वो सामान आपका अगर रेट बदल रहा है तो वो क्या है जी, ट्रांसफर प्राइसिंग। सेम एक मान लो आपने किसी, अ, कोई गली में बेचने के लिए आया बेडशीट, बेडशीट है सेम की सेम दो सौ रुपए की, शोरूम में चले गए वही की वही आपको पाँच सौ में मिल गई। तो ये क्या है, डिपेंड करेगा सर्विस के ऊपर, प्राइसिंग पे, प्लेस पे, शोरूम है, लोकेशन है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं जी, ट्रांसफर प्राइसिंग। ट्रांसफर प्राइसिंग कहाँ होती है, जहां पर लोकेशन चेंज हो जाती है, जहां पे सर्विस चेंज हो जाती है, जहां पे जगह चेंज हो जाती है, उसके अकॉर्डिंग प्राइस क्या है वो ट्रांसफर हो जाता है। ये होता है जी ट्रांसफर प्राइसिंग। फिर है multiple product pricing. Multiple product pricing का मतलब क्या हुआ? मल्टीपल प्रोडक्ट प्राइसिंग जैसे कि आप गाड़ी लेने के लिए गए, गाड़ी लेने के लिए गए मारुति के शोरूम में, अल्टो देखी आपने, अल्टो मान लो ढाई लाख रुपए की है, रेट मुझे पता नहीं है एग्जैक्ट, मैंने अंदाजा बताया, तो आप कभी कमेंट में डाल दो मैडम अल्टो ढाई लाख की नहीं आती, अल्टो तीन की है या दो की है, तो ये ध्यान रखिएगा कि आप लोग भी कमेंट भी जो डाल रहे हैं तो एक बार देखिए पूरी वीडियो को देखने के बाद कि मैडम क्या समझाना चाह रही है। आप उस एग्जाम्पल की वर्डिंग को पकड़ने के बजाय ना पूरी वीडियो को देखो कि हम समझाना क्या चाहते हैं। हमें एग्जाम्पल से हमने क्या पूरी की पूरी रेट लिस्ट थोड़ी देखी होती है कि रेट लिस्ट क्या है, ठीक है। फिर आ गया जी स्विफ्ट, स्विफ्ट मान लो छह लाख की है, है तो कार ना, है तो कार, अल्टो हो गई, स्विफ्ट हो गई, अर्टिगा हो गई, अर्टिगा, ये आ गई मान लो दस लाख की। तो अब, अब क्या है, कार ही है लेकिन, और कंपनी क्या है, मारुति है, लेकिन उसके बाद भी इसकी रेट अलग-अलग है, प्राइसिंग अलग-अलग है। तो क्या होता है, उसको क्या बोलते हैं जी, मल्टीपल प्रोडक्ट प्राइसिंग। अलग-अलग प्राइसिंग है, अलग-अलग कंपनी एक ही चीज अलग-अलग बेचती है, अलग-अलग रेट में, अलग-अलग वैरायटी के साथ, अलग-अलग क्वालिटी के साथ, तो उसको बोलते हैं। साबुन देख लो, एक सौ पे आपका प्रीमियम है, एक आपका बेसिक है, सर्फ लगा लो, डिटर्जेंट पाउडर लगा लो, सभी चीजें क्या है, अलग-अलग होती हैं। एक ही कंपनी क्या करती है, इकोनॉमिक रेंज में भी निकालती है, नॉर्मल रेंज में भी निकालती है और लग्जरी भी। तो वो क्या होता है जी कि उसके अंदर क्या है कि मल्टीपल, मल्टीपल प्राइसिंग, जो प्रोडक्ट प्राइसिंग है वो क्या होता है कि एक कंपनी अलग-अलग, अलग-अलग जनरेशन, अलग-अलग ग्रुप के इला-, के लिए अलग-अलग अगर प्राइसिंग करती है तो उसके अंदर क्वालिटी भी अलग-अलग रहती है। टूथपेस्ट है, अब रामदेव बाबा का टूथपेस्ट लगा लो तो क्या है, प्रीमियम भी है, नॉर्मल भी है, दंत कांति जैसे अलग-अलग हैं, उसके अंदर रेंज है, तो वो क्या है, रेट भी अलग-अलग है, क्वालिटी भी अलग-अलग है। तो ये क्वालिटी होगी, इसको क्या बोला जाता है, multi, multi product pricing. Same company same सब कुछ, लेकिन लेबल, पैकेजिंग, क्वालिटी, क्वांटिटी सब कुछ, क्वांटिटी तो वही, क्वालिटी सब कुछ चेंज है और रेट भी चेंज है, वो होता है। तो ये मैं एक बार आपको थोड़ा सा रिवीजन कराऊंगी, देखिए ध्यान से। फुल कॉस्ट कहां पर लागू होगी, जब नॉर्मल मार्केट चल रही है, क्या बोला जाता है, मार्कअप प्राइसिंग या average pricing. Marginal cost pricing तब होती है, कौन सी ऐसी विधि है जिसके अंदर फिक्स कॉस्ट को अवॉइड कर दिया जाता है, वेरिएबल कॉस्टिंग बोला जाता है इसको, वेरिएबल कॉस्ट प्राइसिंग। फिर आ गया जी rate of return. Rate of return के अंदर तीन मेथड हैं, कॉस्ट के हिसाब से, सेल के हिसाब से, कैपिटल के हिसाब से। फिर आ गया जी आपका गोइंग रेट, चलती मार्केट में जो रेट चल रहा है उससे कम या ज्यादा आप नहीं ले सकते। वो जो आपकी पूर्ण प्रतियोगिता होती है वो वही मार्केट होती है, उसके अंदर जो रेट चल रहा है आपको वही लेना पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा आप। फिर आ गया जी रिफ्यूजल, एक ही क्रेता है तो रिफ्यूजल प्राइस चलेगा। ट्रांसफर प्राइसिंग, अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से, अलग-अलग सर्विस के हिसाब से रेट चेंज हो जाना, जैसे सेम होटल का रेट अलग है, सेम फूड का रेट अलग है, सेम बेडशीट एक जगह अलग मिल रही है, दूसरी जगह अलग मिल रही है, तो ये क्या है, transfer pricing according to place क्या है वो चेंज हो जाती है। फिर आ गया multiple product pricing. Same company same material तो बना रही है लेकिन क्वालिटी अलग है उसकी, क्वांटिटी सेम है, तो पैकेजिंग अलग है, लेबलिंग अलग है, क्वांटिटी अलग है, सॉरी क्वालिटी अलग है, तो उसको क्या बोलते हैं, मल्टीपल प्रोडक्ट प्राइसिंग। ये कुछ मैंने आपको मेथड बताए हैं प्राइसिंग के, कि जो मार्केटिंग करते करते प्राइसिंग के कौन-कौन से मेथड फॉलो किए जाते हैं। तो ये वीडियो आपके मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, समझने में आपको कंसेप्ट भी क्लियर होगा और क्वेश्चन भी आपका क्लियर होगा। उम्मीद करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही होगी तो बार-बार मैं तो वही कह रही हूँ कि लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया है। किया है तो कमेंट कीजिए कि वीडियो आपको हेल्पफुल लग रही है, नहीं लग रही, कुछ आपको हेल्प मिल भी रही है या मैं ऐसे ही आके डेली अपना आपका टाइम वेस्ट कर देती हूँ, तो वो भी आप बताइएगा। बाकी आगे मार्केटिंग के जो दो तीन कंसेप्ट और रह गए हैं, कल मैं आपको वो करवाऊंगी कि जैसे जो हमारे जो कस्टमर हैं वो किस किस टाइप्स के होते हैं और जो प्रोडक्शन की जाती है तो कौन से कस्टमर के हिसाब से किस तरह से की जाती है, और कुछ मार्केट की और कुछ स्ट्रेटेजीज हैं, जैसे मार्केटिंग मायोपिया है, वो किसने था पिछली बार आपका मार्केट मायोपिया में से क्वेश्चन आया हुआ था, मार्केटिंग में से आया हुआ था, ग्रीन मार्केट, होलो मार्केटिंग क्या होती है, तो वो सब हम करेंगे पूरा डिटेल में। टॉपिक की आप टेंशन मत लीजिए, बहुत सारे टॉपिक्स बहुत डिटेल में हमने करने हैं, जुड़े रहिए हमारे साथ। अब तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप मेरे साथ जुड़िए, अब तो मैं ये कहूँगी आप हमारे ग्रुप के साथ जुड़िए, क्योंकि कई बार क्या है कि कुछ कमेंट जब कोई एक पर्टिकुलर कोई करता है तो वो सबको रिप्रेजेंट करता है कि हाँ जी ये चीज़ पे हमें वीडियो चाहिए, तो वो सब यूज़फुल तो सबके लिए है ना। कमेंट तो एक ने करा कि मुझे इस कमेंट इस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, और उस वीडियो पे उस टॉपिक पे मैंने अगर वीडियो बनाई तो वो यूज़फुल तो सबके लिए हो रही है ना। तो इसलिए जुड़िए हमारे साथ, एक बहुत बड़ा कारवां हमने शुरू करा है, उस कारवां में आप जुड़िए, आप जुड़िए उस ग्रुप में। कौन सा ग्रुप है? commercehix, जिसके अंदर हमने एक छोटा सा कारवां शुरू करा है, उस कारवां को क्यों ना बड़ा कर दिया जाए। चलिए अपने सपने पूरे कीजिए, HTET की तैयारी कीजिए, ध्यान रखिए, खुश रहिए। Thank you.